तो ये The Indian Express का न्यूज़ आर्टिकल है जिसका हेडिंग है Chandrayaan-3 will land even if everything fails, all sensors fail, nothing works, ISRO chief. ISRO chairman S Somanathan said that the Chandrayaan-3 mission will make a soft landing even if two engines and all the sensors of Vikram lander stop working while speaking during an event on Tuesday. इसका हिंदी अनुवाद यह है कि ISRO के चेयरमैन एस सोमनाथन ने ट्यूसडे को हुए एक इवेंट के दौरान ऐसा बोला कि Chandrayaan-3 सॉफ्ट लैंडिंग करेगा ही करेगा अगर उसके दोनों इंजन और सारे सेंसर्स भी काम करना बंद कर देते हैं तब भी। आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ है। ISRO chairman S Somanathan on Tuesday said that the Chandrayaan-3 spacecraft is set to make a soft landing on the moon on August 23. Somanathan made the comments while speaking during talk on Chandrayaan-3 hosted by the non-profit organization Disha Bharat. If everything fails, if all the sensors fail, nothing works, still it, यानी कि Vikram, will make a landing. That's how it has been designed. यानी कि एक इवेंट हुआ था जब ये Chandrayaan-3 का जो मिशन है, यानी कि 23 अगस्त को जब इन्होंने इसका लाइव टेलीकास्ट करा था, तो उससे पहले एक इवेंट हुआ था जो कि नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन दिशा भारत की तरफ से ऑर्गेनाइज किया गया था। उस इवेंट के अंदर ISRO के चेयरमैन एस सोमनाथन ने क्या बयान दिया? उन्होंने बोला कि अगर सब कुछ फेल हो जाता है, सारे सेंसर्स काम करना बंद कर देते हैं, इंजन्स काम करना बंद कर देते हैं, सब कुछ काम करना बंद कर देता है, उसके बावजूद भी विक्रम लैंडर चंद्रमा पर लैंड करेगा ही करेगा।
India's historic lunar mission Chandrayaan-3 is just few days away from the moon. However, even if things don't go as per plan, Chandrayaan lander will still be able to make a soft landing on the moon. ISRO Chief S. Somnath informed that even if the sensors and engines do not work and everything fails, the design of Vikram lander is such that it will be able to handle failures.
तो इससे आप समझ सकते हैं कि Chandrayaan-3 असल में क्या है। ऐसा सिर्फ तभी संभव है कि आपको कोई लैंडिंग वैंडिंग कुछ नहीं कराना, आपको केवल Chandrayaan-3 का लैंड करते हुए एक सस्ता सा ग्राफिक डिज़ाइनर पकड़ के उससे एनिमेशन वीडियो तैयार करवाना है और 23 अगस्त को उसे लाइव टेलीकास्ट दिखाना चालू कर देना है। ऐसा सिर्फ तभी संभव हो सकता है, इतनी श्योरिटी सिर्फ तभी संभव हो सकती है।
बहरहाल आपको कहानी समझ आ गई होगी कि किस प्रकार का फर्जीवाड़ा स्पेस एजेंसियों की तरफ से फैलाया जाता है और उनके जो चीफ होते हैं वो किस प्रकार के बयान देते हैं खुलेआम, और उसके बावजूद भी जो जनता फर्जी साइंस के मद में मदहोश हो चुकी है उनको तब भी उसकी असलियत समझने में दिक्कत होती है।